अंगरेश नेतर राहूल गांदी आजकर अमेरिका की यात्रा पर है वह यहां मंगलवार को पहुंचे थे उनकी यात्रा शुरू होते ही भारत की राजनीतिक गलियारों में हल्चल मच गई है इस करम में वास्टिंग में राहूल गांदी ने मुस्लिव लिग को धर्ण रिपेश करार दिया है इस पर भाजबा ने उन्हें आड़े हाथ ले लिया है दरसल अमरीका के प्रेस कलब में जब राहूल गांदी से पूछा गया कि आपका केरल्स में इंडियन यूनियन मुस्लिव लिग से एक संगटन है तो इसके जवाब में गांदी ने कहा कि मुस्लिव लिग पूरी तरह से धरनिर्पेश पार्टी है मुस्लिम लिख के बारे में जब कुछ भी गैर दर्मिलपेक्ष नहीं है अमरिका में दिये गए बयान को लेकर बारत में सिहासी बवाल मचा हुआ है भाजपा और कांग्रेश एक दूसरे पर हमलावार हो रहे हैं मुस्लिम लिख को दर्मिलपेक्ष पार्टी बताने पर भाजपा ने रहुल की नींदा की है वहीं कांग्रेश ने भी भाजपा नेता को सला देड़ा ली बाजबार के अमित मालियक ने का है कि जिन्ना की मुस्लिम लिग को पार्टी धर्म अधात पर भारत की विजाजन के लिए जमेदार है राहूल गांदी उसे धर्म निपेख्ष पार्टी बता रहे हैं माल बिये ने अगे का है कि राहूल भले ही कम पड़िया हूं लेकिन वह यहां कपटी है बाइनादू में स्रीकार्ट बनाये हैं के लिए राहूल गांदी की मजबूरी है कि वहां मुस्लिम लिग को धर्म निपेख्ष पार्टी कहना जाते है श most मुस्म देस्टिर् सेख्ट आ सब्रहां बादी है। तर ह मुस्लिम लिए कर दाता है ब स्यूम लिए टेस्टिम लिए परो आ खाता है तर है ब।ोन से किलम लिए लिए çıkar ओौर्टिय्द beiden I think the person hasn't studied the Muslim League. तो सब चले गए क्या, उसी के तुरंट बाद इसका गठन हुआ, कोई बात नहीं, नाम से ही काफी है, कॉंग्रेस इनिता कहते हैं, पढ़े लिखे नहीं है क्या, मेरा कहना है, दिखाई नहीं पढ़ता क्या.